देश के सम्विधान में 35A एक ऐसा अध्याय है जिसे हटाने की पहल हुई तो जमू कश्मीर की मुख्यमंत्री रहते हुए महबूबा मुफ्ती ने कह दिया था कि ऐसा किया तो घाटी में तिरंगे को कंधा देने वाला कोई नहीं बचेगा आज एक बार फिर 35A का मसला सुप्रीम कोट में था अधालत में सुनवाई भले ना हुई हो लेकिन कश्मीरी अलगाव वादियों को पैती से के हटने से कितना खौफ है इसका पता जरूर चल गया पैती से हटने की अफवाह मातर से शुनगर अनंत नाग पुलवामा में हंगामा मच गया बाजार बंद करा दिये गए स्कूलों के छुट्टी करा दी गई पुलिस पर पत्थर बाजी हुई और सड़कों पर नारे लगने लगे तो इस तस्वीरें आपने देख ली और जानते हैं ऐसा क्यों हुआ क्योंकि हमारा देश का समिधान जमु कश्मीर को कुछ ऐसे अधिकार देता है जिनको अलगाव वादियों ने अपना हथियार बना लिया है कश्मीर को भारत से अलग करने का यदिकार है क्या आपको पता है कि जमु कश्मीर के भारत का अभिन अंग होते हुए भी हरियाना, पंजाब, दिल्ली, केरल, तमिलनाडू या भारत के किसी भी रहने वाले राजे का कोई भी आदमी जमु कश्मीर में स्थाई तोर पर नही नहीं खरीच सकता, क्या आपको पता है कि आपकी देश के किसी भी राजे में सरकारी नौकरी लग सकती है, लेकिन अगर आप जमु कश्मीर के निवासी नहीं है, तो भारत के निवासी होते हुए भी आपको वहाँ सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती, और इतना है नहीं, जमु और ये कि क्या यही विवस्था नहीं है जो जम्मू कश्मीर को असल में भारत से काट देती है तोड़ देती है तो इस विवस्था के खिलाब अरजी सुप्रीम कोट में आते ही अलगाबवादी आखिर बंद का एलान क्यों करने लगते है पत्थरबाज हाथों में पत्थर लेकर सड़कों पर क्यों निकलाते है इस याचिका से उमर अब्दुल्ला परेशान क्यों हो जाते है और महबूबा मुप्ति को गुस्सा क्यों आ जाता है क्योंकि पैती से हटाने का मतलब होगा धारा 370 की रीड तोर देना इस पर बहस करेंगे कि एक देश एक कानून क्यों नहीं होना चाहिए उसके पहले आप ये जान लिजीए कि 35 पर जो याचिका अधालत में लगी है वो असल में क्या कहती है हम आपको बताते हैं अदालत में जो याची का लगी है वो ये कहती है कि ये अनुच्छेद देश के बाकी हिस्सों के नागरिकों के साथ भेदभाव करता है ये राष्ट्रपती के आदेश से संसद को अंधेरे में रखते हुए समिधान में लाया गया और ये एक भारत की भावना पर चोट करने वाला अनुच्छेद है अब सवाल ये है कि हम एक तरफ एक देश एक टैक्स चाते हैं एक देश में एक साथ चुनाव चाते हैं तो फिर एक देश में एक कानून भला क्यों नहीं होना चाहिए इसलिए दंगल में आज हम सीधे सवाल पूछेंगे आखिर 35A पर याचिका से अलगाव वादी इतना डरते क्यों हैं 35A के नाम पर देश के लोगों के साथ आखिर भेदभाव कब तक होता रहेगा जमु कश्मीर की महिलाओं के एधिकार पर आखिर डाका क्यों डालना चाहती है वाँ की राजनीतिक पार्टियां और 35A पर क्या सरकार, BJP और जमु कश्मीर की पार्टियां सब अपनी रोटी से करें और सबसे बड़ी बात कि अगर भारत देश एक देश है तो फिर हमारे देश में कानून एक क्यों नहीं है तो हमारे साथ हैं गौरब भाटिया, वो BJP का पक्ष रखेंगे हमारे साथ हैं अवनी जेश अवस्थी, वो RSSS के जानकार है हमारे साथ हैं RK राइजादा जो की सुप्रीम कोट के जाने माने वकील है और खास तोर पर 35A से जुड़ी याचिकाओं में आपका दखल रहा हमारे साथ हैं केके सिना जो की रक्षा मामलों के जानकार है हमारे साथ शुनेगर से दो में मान जुड़ रहे हैं इप्तिकार मिजगर है जो की पलिटिकल एनलिस्ट है याने की राजनीतिक मिश्वलेशक और हमारे साथ जीम शाहीन है वो स्टेट प्रेजिट है जमू कश्मीर जेडियू के स्वागत है जीम शाहीन आपका भी सबसे पहले तो मैं जीम शाहीन साब आपी से पूछता हूँ कि जब एक अफवा मातर फैलती है कि 35-A को लेकर कोई बड़ी कारवाई हो रही है लोग सड़कू पर क्यों आ जाते हैं पत्तरबाजी क्यों ने लगती है हंगामा क्यों मत जाता है दर किस बात का है रोईट साब क्यों नहीं हंगामा क्यों नहीं होगा और क्यों लोग सड़कू पर नहीं आएंगे जबकि एक बुनियादी हक है 35-A and 370 जो है इसके ताहत एक अकार हुआ है जो मुकिश्मीर and संटर के बिट्वीन अगर इस आपका जो एधिकार है अगर आप सेंटिमेंट्स के साथ छेडने की कोश्च करोगी अगर आप इसको छेडते हो तो लोग सड़कू पर क्यों नहीं आए और ये तो हमारा जुबूरी हक है यही तो हक हमें मिला है 35A and 370 के अंडरी तो हम लोग देश के साथ जुड़े हुएं अगर 35A नहीं है 370 नहीं है तो फिर क्या है देखिए पहले आपको समझना चाहें कि 35A and 370 है क्या 35A and 370 जब इंडिया आजाद हुआ था और जुमू कश्मीर का जहां तक मामला था जुमू कश्मीर एक माराजा के अंडर था और माराजा के बाद शेक मामद अब्दुला ने पार्लिमेंट जो पड़ी जवला नहरू थे उस टाइम के देश के प्रदाल मंतरी थी और क्योंकि डाक्टर बाबा आसाव अमैटकर ने इस ड्राफ्ट को फ्रेम नहीं कیا इस बाब इस ड्राफ्ट को फ्रेम किया था डाक्र रजूंदर प्रसाद ने और तब जाकर यह अग्रिमेट बना कि बिट्वीन जबो किश्मीर अगर हिंदुस्तान के साथ रहता है तो किन सर्थों के साथ रहेगा तो क्या सब्जेक्ट्स रहेंगे अगर इस चीज को बुनियादी हग जो है यहाँ पर elections होते हैं बाज़ारता हम दूस्त क्योंकि जुमुरेट किश्मी रेक अटूर अंग भी है देश का लेकिन मुझे बताए मैं आपको पूरी तरह से समझ गया अभी कट्डाउन नहीं हुआ पहली बात उसको लेके याचिका लगी है दूसरी बात मेरा सवार साथ है आपको इसना उद्वेलित होने की जरूँ नहीं है शाहिन साब मैं तो बड़े आराम से बड़े प्यार से पूछ रहा हूँ इतना घुस्फा होने की जरूँ नहीं है आराम से बताए आप एक प्त्र बाद थोड़ी है कि आप गुस्षे में आके उबल जाएंगे एक दम से, रिस्पेक्टफुली मैं आप से बात करेंगे तो सर लड़ने थोड़ी न लगेंगे, बात करेंगे न, आराम से बताएं, मेरा सवाल यह सर, आप कहरें, पैती से जम्मु कश्मीर को भारत से जोड़ता है, मैं कह रहा हूं कि मैं दिल्ली में रहता हूं हरियाना से आने के बाद मुझे कोई टोक अटाकी, कोई पूछताच, कोई सवाल जवाब, कोई वीजा पास्पोर्ट जैसा दस्तावेज नहीं चाहिए होता, मैं मकान खरीच सकता हूं, मैं नौकरी कर सकता हूं, मैं अपने बच्चों को पढ़ा सकता हूं, पाल सकता ह कर सकता हूं, मैं जमू कश्मीर में यह क्यों नहीं कर सकता, तो 25 से जोडता है वारत से, इतना बड़ा देश होने के बाद, रियासत जमू कश्मीर एक छोटी सी गरीब रियासत है, मुझे बताई क्या इतना सुमिदा भी नहीं देंगे आप, आप देखें, जमू कश्मीर यहां के लोगों को sentiments के साथ चेड़ने की बात यहां के जुमू कश्मिर इसमे जुमू अलग नहीं है लदाक अलग नहीं है कि लेकर पूरा रियासर जुमू कश्मिर चाहे जो के डोग्रे हो, चाहे गुबता हो, चाहे कोई और हो चाहे किस्मिर के लोगे होदा है. मैं तो केवल इस देश के समिधान की बाव्ता की बावना का एक सब्सक्राइपूर्ट है. जो यह कहता है कि यह देश एक है और इस देश के हर नागरिफ को देश के किसी भी हिस्से में जाकर रहने फलने पुलने का अधिकार है जो है देश के साथ जुड़ा हुआ है लेकिन 35 A and 370 के प्रिज के ताथी हम जुड़े हुए है जिएम शाहिन अगर कल को आपकी पार्टी आपको कहे हम आपको बिहार यूनिट का देश बना रहे हैं आप बिहार में जाके आराम से रह सकते हैं लेकिन बिहार वाले को बाई जम्मु कशमिर का देश को नहीं रह पाएंगे इस अजिकार के साथ हम देगे जेन्ट के आल रे एक कंफ्लिक्ट जून बन चुका है बड़ी तकलीफ है यहाँ पर रोईट साथ बेचियों के साथ इतनी नाइंसाफी क्यों कर रहे है बच्ची अगर बाहर किसी को पसंद करके शादी कर ले है तो माबाप से बेतक्व कर देंगे जादी वो शादी देखे एक छोटा सा मामला इसको हमारी एसम्बली हमारी सिटेट की एसम्बली और देश के प्रेजिडेंट एमेंडमेंट कर सकते हैं आप इस शादी का मुद्दा रख सकते हैं सिटेट असम्बली के सामने जहां पर इसको अमेंडमेंट हम कर सकते हैं और प्रेशल्ट आफ इंडिया ऐस पर देशनीचर मेड बाइड पंडिल जवाला नहरू जवाला नहरू साब अब नहीं रहे हैं अगर अगर तकलीफ खाली इतना है कि हमारी बेटियां जो है उनको यहां पर प्रॉपटी नहीं मिलती इसकी अमेंडमेंट जो पावर है इस पर दे आउडर ये असम्बली आफ जमोएंड कश्वीर एंड प्रेशिडेंट आफ इंडिया इनके पावर्स में है देने की उसके पहले साड़े पाँच हजार लोग ऐसे थे राइजादा साहब जो की आए जम्मो कश्मीर में और उनको आज भारत की लोकसभा की सीटों पर चुनाब करने का अधिकार है लेकिन वो जम्मो कश्मीर की विधान सभा में ना चुनाब लड़ सकते हैं ना वहाँ पर वोट डाल सकते हैं यह ऐसी कौन सी अनुच्छेद है सम्मिधान की जो उसी सम्मिधान की भावना के खिलाफ ले जाती है सारी मेवस्था को जो कहता है कि यह देश एक है और इस देश के हर नागरिक को वो सारे अधिकार है जो की एक राज्यम है वो दूसरे राज्यम भी लागूँगे देखिए इस देश में भारत के सम्मिधान में एक बात बहुत इसपस्ट लिखी इसकी जब प्याख्या हुई जब शिक्क्यम का मरजा हुआ इस देश में तो सुप्रीम कोट ने पोडियाल वरसे स्टेट अफ सिक्क्यम में एक बात बहुत इस पस्ट रूप से कही इस सिस्टम अफ गवर्नेंस इन इस स्टेट और जो गवर्नेंस का सिस्टम है उसके सेंट्रलिटी में है सिटीजन अफ इंडिया और यह जो राइट टू वोट है ना यह जो जमू एन कश्मीर में जो राइट टू वोट यह 1944 से पहले जो लोग वहाँ सेटल हो गए थे जिनके पास लेंड थी उनहीं के पास होगा और जो 1947 में पार्टीशन के बाद साड़े पांच हजार परिवार अपने शिफ्ट होके और जमू एन कश्मीर में आकर सेटल हो गए जिनको हम वेस्ट पार्क रिफ्यूजी कहते हैं हम का निरादर करते हैं उन्हों को रिफ्यूजी कहके और उनके वारिसान को जो 1944 के बाद कोई भी आया और वहाँ पर्मनेंटली स्टैबलिश हो गया उसको यह साबित करने का हग ही नहीं है कि मैं यह पर्मनेंटली रहता हूं और यह इन्होंने जो 1944 में जो लोग वहाँ सेट दिया कि राइट टू वोट स्टेट असेंबली में नहीं होगा यह सेक्शन 6 अब स्टेट कांसिटीशन से बना और यह 35 ए आर्टिकल की स्टेंग्थ पर बनाया गया जम्मु एन काश्मीर की जो गौर्मनेंट है उसने कांट्रफिडविड फाइल किया है कि हमने यह सेक्श कि यह एंसेस्ट्री के लिए राइट टू वोट है यह पूरवजों के लिए दिया गया श्रधांजली है और यह सस्टेन नहीं कर सकते हैं अब राज्य की सरकार तो अपने अधिकार को लेके पूरी तरह से जागरू को के मैदान में खड़ी है गौरब भातिया केंदर की सर सम्विधान में है और शुरुवात होती है कि इट इस टेंपररी प्रोविजन और जन्नी 35 एक की 370 है 35 एक खुद जो है आज सर्वोच जाले इस मामले को देख रहा है कि क्या प्रेजडेंशल ओर से 35 ए लाया जा सकता था और वो सम्विधान की सही स्पिरिट थी और हमारे स सम्विधान की जो मूल भावना है मूल मंत्र क्या है कि जो नागरिक है उनके मूल अधिकार अनुछे 14, 15, 16, 21 नागरिकों के साथ भेवाव नहीं हो सकता सरकारी नौकरियों में बडाबर से जो है अफसर मिलेंगे इसका वाइलेशन करता है 35 ए और कई लोगों ने ये पेट सकते हैं प्रॉपर्टी भी एक्वाईर कर सकते हैं तो क्या ये भेदबाव नहीं है कि दूसरा भारतिये नागरिक अगर कश्मीर जाता है तो उसको ये सेम अधिकार नहीं मिलता है तो गौरब बाटिया मुझे ये बता दीजे जो बातें आप यहां मुझे बता रहे हैं य केवल भारतिये जनता पार्टी ऐसी एक पार्टी है जो कहती है कि सम्विधान की मूल भावना को ध्यान में रखते हुए टेंपररी प्रोविजन है इसलिए अनुछे 370 को खतम होना होगा मेरा प्रशन है कॉंग्रेस है पीडीपी है और पुलिटिकल पार्टी है कभी आप दूसरी बात सर दूसरी बात अदालत में भारतिये जनता पार्टी की अगवाई वाली सरकार गोल क्यों करती है अब अदालत में मैं अधिवक्ता हूँ सर्वोच नैले में प्रैक्टिस करता हूँ आपको एक जानकारी दे दो कि ये पिटिशन 2014 में आई इसमें नोटिस हु होती है आज भी मैटर एडजर्ण हुआ गोलमोल सरकार ने नहीं किया जहां सरकार के वकील ने कहा कि इसको अगे के लिट टाल दीजिए हमारा इस पर अभी स्टैंट ता है रहा हूँ सर जिसको लेके एक मिनेट सुल लीजे ये 55 साल से जो एक सत्ता में रहे कॉंग्रिस पा अगर इतना असान होता भारती जनता पार्टी में तो ये इच्छा शक्ती है कि हम लोग इसको कॉंटेस करेंगे या अपना पक्ष रखेंगे कॉंग्रिस ने तो इस मुद्दे को कभी उठाया ही ने तो आप ये 55 साल से जो एक रहा नहीं या कॉंग्रिस 370 के पक्ष में ज से चले आ रहे हैं उस पार्टी को 2014 में याचिका के आने के बावजूद जवाब देने का 2018 आ जाए और वो जवाब ने दे पाए अदालत में कि हमरा स्टेंड का है इस पर रही जी दो बाते हैं एक तो वैचारिक स्तर पर है और एक प्रक्रिया ग्रत है वैचारिक स्तर पर क कि जम्मू कश्मीर भारत का आविननंग है जम्मू कश्मीर के नागरिक और शेष भारत के नागरिकों के बीच में कोई फर्क नहीं होना चाहिए एक दूसरी बात मुझे आज ये शाहिन साब जो थे या बाकी लोग जो हैं जो भी इसके पक्ष में खड़े हैं मुझे ये कोई नहीं होता बाबा साब अम्मेदकर जो हम सब के लिए अत्याजिक सम्मान जनक हैं उन्होंने 370 के लिए बायकॉट किया था कि मैं नहीं करूंगा आज बाबा साब अम्मेदकर के अन्याई जो हैं सारे इस 370 के खिलाफ क्यों नहीं खड़े होते और उन पार्टियों के साथ है जो 370 के साथ है ये इस देश की राजनीती की इतनी बड़ी विडंबना है कि जिसमें सिर्फ सक्ता तक जाने के लिए हम महागडबंदन तो बना लेंगे लेकिन बाबा साब अंबेद करके विचार को उनके सोच को उनको तिलांजली देंगे अफ्तकार मिजगर या जी को 370 और 35 A को बहुत डीपली पढ़ते हैं पूरे रक्षा के लोग जूले हुए हैं जो भी वहाँ पोस्टोड होता है इसको पढ़ता है क्योंकि इस स्पेशल प्रविजन है उस समय से पूरे देश के कोई भी आदमी जो वहाँ पर सर्व किया है उसको जड़ा भी है कि 370 और 35 A ही एक मूल कारण है कि जम्मू पूरी तरह से इंटीग्रेट नहीं हुआ है आज के दिन में जो खास करके 8 डिस्टिक्ट के अंदर जो आप वालिंस देख रहे हैं 10 कश्मीर वैली में आप तो कहीं नहीं देख रहे हैं ना चाहें वो 6 अगस्त को हुआ जब य हम ही आने से 35 लोग अपसलूटली क्या हो जाता है पता नहीं डगता है मैंने जमीन पे इसको देखा है यह नहीं कि आज के दिन यह 2014 से चला है और आज 18 हो गया है मैं तो यह बोल रहा हूँ चालिस साल से मैंने देखा है और यह मानना है कि अम तिल अनलेस यह जाएगा और स को हमारे यह वीडियो पसंद आया है तो भारत तक को सब्सक्राइब कीजिए हमारे वीडियो उसको लाइक कीजिए